भारत एक विशाल उपमहाद्वीप है, जो दक्षिण एशिया के मध्य से हिंद महासागर तक फैला है। पर्वतों और समुद्रों की विशेषताओं के साथ साथ बहुसांस्कृतिक, बहुभाषिक देश है। धर्मों, जातियों, वेशभूषाओं, सामाजिक रीति रिवाजों तथा धार्मिक अनुष्ठानों की दृष्टि से यहाँ अत्यधिक विविधता दिखाई देती है। इसी विविधता ने भारत और देश के अनेक विद्वानों को भारत की ऐतिहासिक विशेषताओं, परंपराओं और उनकी ऐतिहासिक तथा आर्थिक पृष्ठभूमि के अध्ययन की ओर आकर्षित किया है। भारत सरकार का प्रकाशन विभाग राष्ट्रीय महत्व के विषयों, भारत की समृद्ध संस्कृति और साहित्यिक विरासत को दर्शाने वाली पुस्तकों का प्रकाशन करता है। इसी कड़ी में इस विभाग ने गजेटियर ऑफ इंडिया के खंड दो के हिंदी अनुवाद भारत का राजपत्र, इतिहास और संस्कृति का प्रकाशन किया है। यह पुस्तक प्रागैतिहासिक काल से सन उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत की स्वाधीनता प्राप्ति तक के इतिहास और संस्कृति पर विस्तृत रूप से प्रकाश डालती है। इतिहास लेखन के नए प्रतिमान गढ़ती है और राजनीतिक इतिहास लेखन की प्रचलित प्रविधि से हटकर मूलतः भारतीय दृष्टिकोण से आम लोगों के सामाजिक, सांस्कृतिक, आर्थिक और कलात्मक जीवन के इतिहास पर बल देती है। क्षेत्रीय भाषाओं और उनके साहित्य के उत्थान और विकास की महत्वपूर्ण उपलब्धियों को भी इस पुस्तक में वर्णित किया गया है। भारत का राजपत्र के इस खंड को तीन विभागों में बांटा गया है। भाग एक में प्राचीन भारत के प्रागैतिहासिक और आद्य ऐतिहासिक काल, भारत के प्रारंभिक इतिहास, सरकार और आर्थिक जीवन, समाज, धर्म और साहित्य, कला और स्थापत्य का वर्णन है। वहीं भाग दो मध्यकालीन भारत में 1206 से 1761 ईस्वी तक के इतिहास का वर्णन है। इसी प्रकार भाग तीन आधुनिक भारत में 1761 से उन्नीस सौ सैंतालीस तक के इतिहास, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, समाज, धर्म और साहित्य पर व्यापक रूप से चर्चा की गई है। इस पुस्तक में युगों से चली आ रही हमारी समृद्ध और विविधतापूर्ण संस्कृति के अनेक पक्षों को समुचित महत्व दिया गया है। क्षेत्रीय भाषाओं के विकास के महत्वपूर्ण घटनाक्रमों का उल्लेख किया गया है। यह पुस्तक प्राचीनतम काल से आधुनिक काल तक के इतिहास और संस्कृति का सुसंगत चित्र प्रस्तुत करती है।
भिन्न भिन्न कालों में कार्यरत उन शक्तियों और प्रभावों का विश्लेषण किया गया है, जिन्होंने सामाजिक परिवर्तन की प्रक्रिया में योगदान किया और उसके बाद के इतिहास को स्वरूप प्रदान किया। देश की आज़ादी की कहानी का वर्णन पूरी सच्चाई और सटीकता के साथ इस पुस्तक में प्रस्तुत किया गया है। मूलतः अंग्रेज़ी में पहली बार 1973 में प्रकाशित इस पुस्तक का संपादन डॉक्टर पी एन चोपड़ा ने किया है और इस खंड में योगदान देने वाले लेखक अपने अपने क्षेत्र के लब्ध प्रतिष्ठित व्यक्ति रहे हैं। यह पुस्तक न केवल इतिहास के छात्रों और विद्वानों, बल्कि भारत के इतिहास और उसकी संस्कृति में रुचि रखने वाले देश विदेश के सभी लोगों के लिए अति महत्वपूर्ण साबित होगी, ऐसी उम्मीद की जा सकती है।